Hi friends, welcome हमारे GS India YouTube channels पर। Today we have selected test number 309। Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर 309 है और आज का टॉपिक है Fundamental of Nursing। सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं आपके सभी नर्सिंग एग्जाम्स में Fundamental of Nursing से, ठीक है। इसी के अंतर्गत फर्स्ट एड जो होता है उसका भी अध्ययन किया जाता है और भी कई चीज़ें होती हैं जिसमें फंडामेंटल्स का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होंगे और प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन भी इंक्लूड किए गए हैं, ओके। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर ऑल स्टेट के CHO एग्जाम्स के लिए, ANM GNM staff nurse के एग्जाम्स के लिए, BSc nursing post BSc nursing के एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए, पीसीएस के जो नर्सिंग ऑफिसर के एग्जाम्स होते हैं इसके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, AIIMS nursing, PGI nursing exams के लिए, MPHW, Bihar ANM, Bihar CHO, UPNHM, UPCHO, MPNHM, Rajasthan CHO, MPCHO, MPNHM, Punjab, Haryana, Jammu Kashmir, Bihar, Chhattisgarh, Maharashtra, Kerala, सभी राज्यों के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन होंगे। Army nursing, CRPF nursing, ESIC nursing exams, railway nursing exam, DSSB nursing exam, सभी के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, ओके, क्योंकि ये सभी का एक टॉपिक होता है fundamental of nursing. Question number ये रहा आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन नंबर, आप फर्स्ट पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं और लास्ट में बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, काफ़ी सोच समझ के आपको आंसर यहाँ पर बताना होगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ लीजिए, फिर राइट आंसर बताइए। निम्न में से कौन सा पदार्थ लौह के अवशोषण को बढ़ावा देगा या बढ़ावा देता है? Which of the following substances will promote the absorption of the iron? According to option you have to select the right answer. Option के अकॉर्डिंग आपको राइट आंसर बताना है, जो सबसे अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा हो आपको वो आप आंसर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर कौन सा पदार्थ होता है जो आयरन, लौह का मतलब होता है आयरन के एब्जॉर्प्शन मतलब अवशोषण को बढ़ावा देता है, तो आपको यहाँ पर राइट आंसर सेलेक्ट करना है। जो भी आपको लग रहा है तो आप बता सकते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा ऑरेंज, ठीक है। क्या होगा? ऑरेंज या संतरा, ठीक है। ये लौह के अवशोषण को बढ़ावा देगा, क्यों देगा? अब इसमें देखिए एक पॉइंट इंक्लूड है, क्योंकि ऑरेंज में क्या होता है, विटामिन सी पाई जाती है। क्या पाई जाती है? Vitamin C. और विटामिन सी क्या करता है? आयरन के एब्जॉर्प्शन को या लौह के अवशोषण को बढ़ावा देता है, ठीक है। जब भी आप इंटेक करते हैं आयरन, ठीक है, किसी न किसी माध्यम से अगर आप आयरन लेते हैं तो अगर आपके बॉडी में विटामिन सी की मात्रा की कमी है या आप डेली बेसिस पे आप विटामिन सी नहीं लेते या इंटेक नहीं करते तो आपको हो सकता है कि आपको एनीमिया हो जाए। क्या हो जाए? एनीमिया हो जाए। तो इसलिए विटामिन सी भी पर्याप्त मात्रा में लेनी चाहिए। इसका जो राइट आंसर होगा, इसलिए इसका राइट आंसर ऑरेंज होगा, संतरा होगा। मान लो कि यहाँ पर ऑरेंज ना लिखा होता, नींबू लिखा होता, क्या लिखा होता? नींबू या लेमन लिखा होता या आंवला लिखा होता, तब आंसर हम वो मार्क करेंगे जो जिसमें विटामिन सी पाई जाएगी, ठीक है।
हमारा आंसर क्या होगा? वो आंसर होगा जिसमें विटामिन सी पाई जाएगी। ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम सेलेक्ट कर लेंगे कि उसमें लेमन दिया गया, नींबू दिया गया, आंवला दिया गया या आंवला दिया गया, ठीक है, समझ रहे हैं ना मेरी बात। केवल हम वो आंसर सेलेक्ट करेंगे जिसमें विटामिन सी पाई जाएगी। ओके, तो इस प्रकार से राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ओके, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर देख लीजिए, वही बात मेंशन की गई, लिखा है क्योंकि संतरे में विटामिन सी पाया जाता है और विटामिन सी लौ के अवशोषण को बढ़ावा देता है। क्वेश्चन नंबर आप दूसरा पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर ये रहा आपकी स्क्रीन पर two. Question number two, question number two पर पूछा गया है निम्न में से कौन सा खाद्य पदार्थ उच्च रक्तचाप के उच्च रक्तचाप के रोगी के लिए उपयुक्त है, उसे आहार में सोडियम की मात्रा कम रखने के लिए कहा गया है। ठीक है, आपको बताना है which of the following food items is suitable for a patient with hypertension has been told the maintain a diet low in sodium. देखिए यहाँ पर बताया गया which of the following food, वो कौन सा फूड आइटम्स है इस सूटेबल होगा एक पेशेंट के लिए जो हाइपरटेंशन से ग्रसित है या उसे हाइपरटेंशन है और उसे बताया गया है कि आपको मेंटेन रखना है, क्या सोडियम लेवल को कम लेना है। तो आप बताइए राइट आंसर क्या होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। पूछा गया क्वेश्चन एग्जाम्स में आप राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है। एक पेशेंट है जो हाइपर टेंशन है जिसे, ठीक है, या इससे वो ग्रसित है, ठीक है, हाइपरटेंशन उच्च रक्तचाप से, ठीक है, तो उसमें बताया गया डॉक्टर्स के द्वारा उसे एडवाइस किया गया कि आपको सोडियम वाली चीज़ें कम लेनी है, तो वो कौन सी चीज़ खाएगा जिससे उसे कम कम सोडियम मिलेगा। ऑप्शन के अकॉर्डिंग राइट आंसर बताइए आप। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। क्या ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा? समर स्क्वैश, ठीक है, ये क्या होता है अभी हम आपको बताएंगे। तो आप यहाँ पर राइट आंसर इसका जो होगा समर स्क्वैश होगा, option C is the right answer, summer squash, ठीक है। इसी को हम और समझेंगे तो इसे पका हुआ कद्दू, समझ रहे हैं, जो पंपकिन होता है ना, पका हुआ कद्दू, यहाँ पर ब्रैकेट में आपको बताया गया ग्रीष्मकालीन स्क्वैश लिखा है, समर स्क्वैश। ये नेक्स्ट पॉइंट के रूप में बताया गया है, बाकी ऑप्शन क्यों नहीं है इसके राइट आंसर, इसलिए नहीं है। लिखा है processed food items are rich in the sodium. जितने भी प्रोसेस्ड आइटम होते हैं, ठीक है, जिनका प्रोसेसिंग किया जाता है, उन आइटम्स में क्या होता है, उन भोजन में क्या होता है, सोडियम की मात्रा उच्च रखी जाती है। और हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, सोडियम जैसे कि नमक होता है ना, नमक, ठीक है, नमक जिस जिस फूड में पाया जाता है उसमें क्या होता है, सोडियम की मात्रा ज़्यादा होगी। क्यों ज़्यादा होगी? क्योंकि नमक का जो फार्मूला होता है वो एन ए सी एल होता है। क्या होता है? N A C L. जो एन ए आपको वर्ड लग रहा है ना, ये दिखाया जा रहा है, इसका एक ये सोडियम का केमिकल सिंबल है। क्या है? सोडियम का केमिकल सिंबल। ये सोडियम लिखा गया है, लेकिन इसका जो केमिकल रासायनिक सिंबल होता है ना वो एन ए होता है। क्या होता है? N A, N F R होता है सोडियम।
क्या होता है? सोडियम। और इसका परमाणु क्रमांक होता है ग्यारह, एटॉमिक नंबर जिसे कहते हैं, ठीक है। परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है, परमाणु भार तेईस होता है। कितना होता है परमाणु भार? तेईस होता है। बहरहाल इससे आपको मतलब नहीं है, ये केमिस्ट्री से रिलेटेड है, लेकिन फिर भी जानकारी होनी चाहिए। तो आप प्रोसेस्ड फूड में जितने भी आइटम्स होते हैं खाने पीने वाले, सभी में क्या होता है, सोडियम की मात्रा उच्च होती है। हम आपकी जानकारी के लिए एक बात और बता दें, जैसे कि जितने भी प्रोसेस्ड फूड होते हैं उनमें नमक मिला दिया जाता है, ठीक है। आपने अचार वगैरह देखा होगा, घरों में क्या होता है, अचार रखा जाता है, उसमें क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में नमक का छिड़काव किया जाता है, नमक डाला जाता है। इसलिए डाला जाता है कि वो प्रिजर्वेटिव के रूप में काम करे, ठीक है। प्रिजर्वेटिव का मतलब होता है कि वो लंबे समय तक आज उसी तरह बना रहे, लंबे समय तक क्या होगा, उसी तरह बना रहेगा। और जिसमें जिसमें Na पड़ेगा, जिसमें जिसमें NaCl पड़ेगा, नमक पड़ेगा, ठीक है, तो उसमें NaCl में मतलब सोडियम क्लोराइड और Na तो जाहिर सी बात है उसमें होगा ही होगा, ठीक है। जिसमें नमक पड़ेगा, नमक का मतलब है वो सोडियम है, ठीक है, वो क्या है, सोडियम। तो इसका मतलब जितने भी प्रोसेस्ड फूड होंगे, जिन्हें काफ़ी लंबे समय तक दो दिन चार दिन तक बाद डिलीवरी की जाती है या पकाया जाता है उनको, फिर बाद में उसको पैक कर दिया जाता है, तो इसका मतलब उसको लंबे समय तक स्थायी रखने के लिए, ताकि वो बेकार ना हो जल्दी से, ठीक है, तो उसमें सोडियम मिलाया जाता है। सोडियम का मतलब नमक मिला के रखा जाता है। और भी कई चीज़ें होती हैं, बेंजोइट वगैरह मिलाए जाते हैं, लेकिन हम आपकी जानकारी के लिए इतनी बातें बताई। ये सभी एग्जाम्स में पूछे गए पॉइंट हैं जो हमने आपसे अभी डिस्कस किया। क्वेश्चन नंबर आप पढ़ेंगे थ्री। देखिए उसमें जो क्वेश्चन नंबर टू था उसमें क्या पूछा गया, जैसे कि एग्जाम्स में एक बार रेलवे में पूछा गया था, जैसे कि प्रोसेसिंग जो होती है फूड की, उसमें मतलब कौन सा सब्सटेंसेस मिलाया जाता है जो लंबे समय तक बना रहता है। तो नमक एक जाहिर सी बात है, एक ऑप्शन होता है, नमक मिला दिया जाता है तो लंबे समय तक। इसी इसी वजह से जो अचार वगैरह होता है, घर में अचार पिकल्स वगैरह बनाया जाता है, उसमें नमक वगैरह काफ़ी ज़्यादा मिटा मिलाया जाता है, ठीक है, और वो लंबे समय तक स्थायी रहता है, क्योंकि नमक में कीड़े नहीं पड़ते, आपको पता है ना, चीनी में तो कीड़े पड़ जाते हैं लेकिन नमक में कभी कीड़े नहीं पड़ते, इसलिए मिलाया जाता है, ओके। और प्रिजर्वेटिव रूप में भी कार्य करता है, और भी चीज़ें होती हैं, बेंजोइट वगैरह भी मिलाया जाता है। क्वेश्चन नंबर आप तीसरा पढ़ें, फिर राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर तीन पर पूछा गया आठ साल के बच्चे पर कार्डियो पल्मोनरी रेससिटेशन या सीपीआर करते समय नर्स को प्रति मिनट कितनी बार सांस देती है, नर्स कितनी बार सांस देती है, नर्स बच्चे को सीपीआर देते समय कितनी बार सांस देती है। एक आठ साल का या सात साल का बच्चा है, ठीक है। While performing the cardiopulmonary resuscitation CPR on a eight year old child, the nurse delivers how many breath per minute to the child. आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर। आठ साल या सात साल के बच्चे पर सीपीआर करते समय नर्स बच्चे को प्रति मिनट के हिसाब से कितनी बार सांस देगी, क्या होगा इसका राइट आंसर। सिलेक्ट कीजिए आप लोग राइट आंसर।
इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। क्या होगा ऑप्शन ए? इसका राइट आंसर होगा बीस बार। कितनी बार देगी? बीस बार, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये लिखा है CPR in a child breath. क्या लिखा है? ब्रेथ। ये लिखा है twelve to twenty breath per minute, बारह से बीस के बीच में दिया जाएगा, लेकिन वहाँ पर लास्ट लिखा है बीस मिनट। कितना लिखा है? बीस, बीस ब्रीथ दी जाएगी पर मिनट। एक मिनट में बीस बार ब्रीथिंग की जाएगी और एक ब्रीथिंग तीन से पाँच सेकंड के बीच में होगी। एक ब्रीथिंग जो होगी तीन से पाँच सेकंड के बीच में या दो सेकंड के आसपास हम मान सकते हैं, ठीक है। ऐसे मान लो मोटा मोटा दो सेकंड या एक या दो सेकंड में। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पर थोड़ी बातें और समझाएंगे, इन्हें आप समझ लेंगे, ठीक है। बाकी आपको क्वेश्चन समझ में ही आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री लास्ट में और डिस्कस करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर आप फोर पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। एक शिशु पर सीपीआर करते समय नर्स छाती को दबा रही थी या दबाती है, कम से कम कितने संपीड़न दिए जाने चाहिए थे या हैं, ठीक है। लिखा फाइल परफॉर्मिंग सीपीआर, सीपीआर के ऊपर फुल फॉर्म लिखा था, आप देख लीजिएगा। Cardio pulmonary resuscitation on a on an infant the nurse was giving the chest compression at least how many compression should be given. यहाँ पर पूछा गया है एक शिशु पर सीपीआर करते समय नर्स क्या है छाती जब दबा रही है दबाती है, कम से कम कितने संपीड़न किए जाने चाहिए पर मिनट के हिसाब से। सेलेक्ट कीजिए आप लोग राइट आंसर, जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है, नहीं भी लग रहा है तो आप तुक्का मार सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। क्या है ऑप्शन बी? इसका राइट आंसर है हंड्रेड टाइम्स पर मिनट। क्या है? हंड्रेड टाइम पर मिनट होगा संपीड़न। ये कितने संपीड़न दिए जाने चाहिए तो आप ध्यान रखेंगे इसका राइट आंसर होगा हंड्रेड टाइम्स पर मिनट, मतलब सौ बार। एक मिनट में कितने बार? सौ, सौ बार। क्या देने चाहिए? कंप्रेशन देने चाहिए, ठीक है। कंप्रेशन का मतलब संपीड़न, संपीड़न का मतलब होता है दबाना। कितनी बार दबाना चाहिए शिशु की छाती को? एक मिनट में सौ बार दबाना चाहिए शिशु की छाती को। और हम आपको बता दें शिशु की छाती के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है कंप्रेशन का, जो अगर पूछ लिया जाए कितना दबाया जाता है तो आप ध्यान रखेंगे वन पॉइंट फाइव। कितना दबाया जाता है? वन पॉइंट फाइव इंचेज के आसपास, वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर या इंचेज के आसपास इसे दबाया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखें एडल्ट में कितना होता है? टू होता है। कितना होता है? टू इंचेज होता है, ओके। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान रखेंगे, टू इंचेज एडल्ट में होता है, टू इंचेज एडल्ट में होता है और इन्फेंट के लिए होता है वन पॉइंट फाइव। कितना होता है? वन पॉइंट फाइव। ये एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है, ये भी और एडल्ट के लिए भी। तो आप ध्यान रखेंगे कितने कंप्रेशन देंगे जो नियोनेट्स होगा या इन्फेंट होगा उसको सौ बार। ये हंड्रेड टाइम्स का मतलब होता है सौ बार, पर मिनट का मतलब होता है एक मिनट में, ठीक है। तो इस हिसाब से आप ध्यान रखेंगे, यहाँ पर मेंशन किया गया है सौ बार, इसका मतलब होता है सौ बार पर मिनट।
सौ बार पर मिनट। अभी हम आपको बता दें सीपीआर में सभी के लिए कितना सीपीआर होता है, सीपीआर का रेशियो ये कई बार पूछा जा चुका है पॉइंट्स एग्जाम्स में, तो ध्यान रखिए। सीपीआर सीपीआर का जो रेशियो होता है, जैसे कि हम क्वेश्चन में कई कई बार अलग अलग तरह से दिया होता है और काफ़ी स्टूडेंट इसे गलत करते हैं, ठीक है। मान लो कि हमने इधर ब्रेथ लिख दिया, क्या लिख दिया, ब्रीथिंग लिख दी, और इधर क्या कर दिया हमने, कंप्रेशन लिख दिया, क्या लिख दिया, कंप्रेशन। समझने का प्रयास करेंगे, कंप्रेशन लिखा हुआ है तो ब्रीथिंग कितनी बार होगी और इधर कंप्रेशन कितना होगा, तो हम कहेंगे टू रेशियो थर्टी। क्या लिखेंगे, टू रेशियो थर्टी। समझ रहे हो ना मेरी बात, टू रेशियो थर्टी होगा ब्रीथिंग ये है, और इधर लिखा है कंप्रेशन, श्वसन इधर लिखेंगे और कंप्रेशन का मतलब होता है संपीड़न। तो दो बार हम सांस देंगे तीस कंप्रेशन पर, तीस जब कंप्रेशन हम देंगे उसे संपीड़ित करेंगे तो इसका मतलब दो बार उसे हम क्या करेंगे, सांस देंगे mouth to mouth. Mouth to mouth का मतलब मुंह से मुंह में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिखने का पैटर्न देखिए थोड़ा चेंज करते हैं। मान लो कि यहाँ पर कंप्रेशन लिखा गया, क्या लिखा गया, कंप्रेशन, और इधर क्या किया गया, ब्रीथिंग लिखा गया, क्या लिखा गया, ब्रीथिंग, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, तीस रेशियो दो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, तीस रेशियो दो। समझ रहे हो मेरी बात? बात यह है यहाँ पर कि क्वेश्चन में आपको देखना है कि पहले नंबर पे रिस्पेक्टिवली क्या लिखा गया है, क्रमानुसार क्या लिखा है। पहले अगर कंप्रेशन लिखा होगा तो आपको तीस ध्यान रखना है, ठीक है, ब्रीथिंग लिखा होगा तो दो ध्यान रखना है। हमारा मतलब ये है कुल मिला के कहने का कि आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे, ठीक है, रेशियो में हमेशा यही दिया जाता है तीस रेशियो दो, कभी कभी लिखा जाता है दो रेशियो तीस, क्या लिखा जाता है, दो रेशियो तीस। इसका मतलब गलत दोनों नहीं है, गलत इनमें से कोई नहीं है। क्यों नहीं गलत है? क्योंकि क्वेश्चन में हमें देखना है कंप्रेशन पहले लिखा है कि ब्रीथिंग पहले लिखा है। अगर कंप्रेशन पहले लिखा होगा तो तीस रेशियो लिखा होगा, तीस रेशियो दो, ब्रीथिंग दो बार होता है। हम इस वाले में भी देखिए, अगर ब्रीथिंग पहले लिखा होगा, क्योंकि ब्रीथिंग पहले लिखा होगा तो कंप्रेशन दो बार होगा, ठीक है, और मतलब सॉरी ब्रीथिंग लिखा होगा तो ब्रीथिंग दो बार होगा, कंप्रेशन बाद में दिया होगा, इसका मतलब ये क्या होगा, थर्टी होगा। समझे मेरी बात? कंप्रेशन ये होगा, ब्रीथिंग ये होगा। तो हम लोग ये देख लेंगे कि क्वेश्चन में पहले ब्रीथिंग लिखा गया है कि कंप्रेशन लिखा गया है। ब्रीथ अगर कंप्रेशन लिखा होगा तो तीस रेशियो यहाँ पर मान लेंगे, तीस रेशियो और ब्रीथिंग दो बार करते, ठीक है। तो इस हिसाब से हम आंसर देंगे अपना कि कंप्रेशन लिखा है तो हमारा आंसर तीस रेशियो दो होगा। अगर मान लो कि ऐसा लिखा होगा, पहले लिखा होगा ब्रीथिंग, उसमें पूछा जाएगा कि जो एक एडल्ट है या कोई भी व्यक्ति है उसको मतलब सीपीआर देना है और ब्रीथिंग और कंप्रेशन का रेशियो बताइए, क्या लिखा होगा, ब्रीथिंग और कंप्रेशन का रेशियो बताइए। तो ब्रीथिंग लिखा होगा तो दो रेशियो पहले वाला आंसर सही होगा और कंप्रेशन तीन बार देते। बात वही है, तीस रेशियो दो कहें या दो रेशियो तीस कहें, लेकिन ये गलत वहाँ पर हो जाता है, लेकिन वो गलत वहाँ पर हो जाता है जब क्या होता है, कंप्रेशन पहले लिखा हो, ब्रीथिंग बाद में लिखा हो, तो आपको रट के नहीं जाना, पता चला रट के यहाँ से गए तीस रेशियो दो इस तरह, और उसमें एग्जामिनर ने क्या किया, पहले लिख दिया ब्रीथिंग, बाद में लिख दिया कंप्रेशन, तब इसका तब इसमें क्या होगा, चेंज हो जाएगा। देखिए ब्रीथिंग ही वाला पॉइंट हम लेंगे यहाँ पर, क्योंकि ब्रीथिंग दो था और कंप्रेशन कितना था तीस, तो बात वही है, ब्रीथिंग दो हो गया और कंप्रेशन तीन हो गया, ठीक है। तो ब्रीथिंग वाला नंबर जो वैल्यू था हमने दो रखा है, ब्रीथिंग के सामने ब्रीथिंग, कंप्रेशन थर्टी, अभी भी यहाँ पर वही बात है, अभी भी यहाँ पर वही बात है, कंप्रेशन थर्टी है, ब्रीथिंग दो है, और यहाँ पर भी देखिए ब्रीथिंग दो है, कंप्रेशन थर्टी है, लेकिन हम देखेंगे क्वेश्चन में पूछा किस प्रकार से गया है, ब्रीथिंग पहले लिखा है कि कंप्रेशन पहले लिखा है, ठीक है, क्योंकि इसी में बहुत से स्टूडेंट मात खाते हैं। ओके, उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर आप फाइव पढ़ें, फिर राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर फाइव पर पूछा गया, सांस लेने के समय पैटर्न को बनाए रखने के लिए कौन सी स्थिति फायदेमंद होती है, मतलब सांस लेने के लिए कौन सा पैटर्न बनाए रखना या कौन सी स्थिति फायदेमंद होगी, to maintain the normal breathing pattern which position is beneficial. क्या होगा इसका राइट आंसर? सांस लेने के लिए कौन सी पोजीशन सही मानी जाएगी, according to option you have to select the right answer. इसका जो राइट आंसर होगा ना वो होगा ऑप्शन सी। क्या होगा? ऑप्शन सी, फाउलर पोजीशन होगा। क्या होगा? फाउलर पोजीशन अच्छी मानी जाएगी, according to option C is the right answer. Okay, next है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर सिक्स। क्वेश्चन नंबर आप छः पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। निम्नलिखित में से किस स्थिति में रोगी लेटा हुआ नहीं होता है? ठीक है, आप इसी तरह क्वेश्चन को और बढ़ा लेंगे, लिखेंगे निम्नलिखित में से किस किस स्थिति में रोगी लेटा हुआ नहीं होता है। निम्नलिखित में से किस स्थिति में रोगी लेटा हुआ नहीं होता है या लेटा हुआ नहीं रहता है। आप यहाँ पर इसी तरह बढ़ा लेंगे, in which of the following the position patient is not lying down. इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा, कमेंट कीजिए अगर आपको राइट आंसर आए। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। क्या होगा? Option D is the right answer. Okay, option D इसका राइट आंसर होगा फाउलर पोजीशन। फाउलर पोजीशन में आपको कई बार बताया सेमी फाउलर पोजीशन या फाउलर पोजीशन, इस तरह की पोजीशन में यहाँ पर ये है 90 डिग्री पर, ठीक है, ये कोई भी व्यक्ति बैठा है इस तरह, ये फाउलर पोजीशन कही जाएगी। अगर कोई व्यक्ति ऐसे भी है, ठीक है, ये भी फाउलर पोजीशन कही जाती है, ठीक है, ये भी फाउलर, ये 90 पर होती है और ये 45 पर होगी, क्योंकि 90 ऐसे बनेगा, 90 का हाफ कितना होगा, 45 डिग्री होगा, 45 डिग्री होगा। तो ये सेमी फोली, ये सेमी फाउलर पोजीशन होगा और ये फाउलर पोजीशन का है। 90 वाली को ही कहा जाता है फाउलर पोजीशन, और सेमी के लिए 45 डिग्री कर देते हैं। कितना कर देते हैं? 45 डिग्री। जब कोई भी चीज़ ऐसे आधार पर या किसी लाइन पर खड़ी होगी तो इसे हम 90 डिग्री कहते हैं, ठीक है। अगर इसी चीज़ को मान लो कि जैसे 90 यहाँ पर है, नब्बे इधर होगा तो नब्बे इधर भी होगा, क्योंकि यहाँ पर एक जो एक लाइन होती है, रेखा होती है, एक सीधी रेखा पर एक सौ अस्सी डिग्री का कोण होता है। कितने डिग्री का एंगल होता है? एक सौ अस्सी डिग्री का। तो मान लो नब्बे ये भी है, हमको इसका हाफ करना है, तो अब पेशेंट को मैंने ऐसे लिटा दिया। कैसे लिटा दिया? मान लो कि ये पॉइंट ही नहीं है, यहाँ पर एक छोटा इमेज के रूप में आप देखें, ऐसे लिटा दिया इस तरह। अब पेशेंट का खोपड़ी इधर है, ठीक है, खोपड़ी इधर, तो ऐसे लेटेगा पेशेंट, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ऐसे जब सीधा था तो ये नब्बे था, नब्बे का आधा कर दिया पैंतालीस डिग्री। समझ गए होंगे मेरी बात ना आप। ये इसे सेमी फाइलर फाउलर पोजीशन कहा जाता है, ओके। तो रोगी किसमें नहीं लेटा होता है, इस लेटा हुआ नहीं होता, तो फाउलर पोजीशन ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। बाकी सब में किसी न किसी तरह से पड़ा होता है या लेटा होता है, ठीक है। Option D is the right answer, patient लेटा हुआ नहीं होता, ओके। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number seven. Question number आप सेवन पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। इंसुलिन इंजेक्ट किया जाता है, insulin is inject into, injected into, बताइए राइट आंसर आप क्या होगा इसका राइट आंसर। इंसुलिन इंजेक्टेड किया जाता है, insulin is injected into. Appropriate answer बताएंगे, हो सकता है इससे ज़्यादा आंसर लग रहे हो आपको, लेकिन सबसे बेस्ट आंसर आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। क्या होगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, सबक्यूटेनियसली या सबक्यूटेनियस, ठीक है। एस सी रूट भी इसी को कहा जाता है, एस सी रूट, ठीक है। इंसुलिन इंजेक्ट किया जाता है mostly subcutaneous route, option D is the right answer, okay. कई बार मैंने बताया भी, आप ध्यान रखेंगे इस इसका राइट आंसर ये लिखा है, insulin is injected subcutaneously which means into the fatty layer या fat layer under the skin, fatty layer के नीचे under the skin, okay, subcutaneous tissue में मतलब इसे लगाया जाता है, ओके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर बीस, क्वेश्चन नंबर सॉरी क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर है ये एट। क्वेश्चन नंबर आप एट पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। गुदा से मलाशय की जांच के लिए किस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन को आप इंग्लिश में पढ़ लें, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। What procedure is used for examination the anus to the rectums, ठीक है, एनस टू रेक्टम्स मतलब एनस से रेक्टम की जांच के लिए जो प्रोसेस अपनाया जाता है या जिसके माध्यम से किया जाता है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। क्या होगा राइट आंसर? जो भी राइट आंसर आपको लग रहा है वो आप बता सकते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। क्या होगा? Option B is the right answer. ये लिखा है प्रोक्टोस्कोपी। क्या होगा? प्रोक्टोस्कोपी से क्या होता है? एनस टू रेक्टम्स क्या कहते हैं, जांच की जाती है। Option B is the right answer. बाकी जो ऑप्शन दिए गए नीचे डिटेलिंग्स दी गई, इन्हें आप समझ लीजिए, जो कहीं ना कहीं एग्जाम्स में पूछे गए हैं। एग्जाम्स में ये लिखा है फंडस्कोपी, ये लिखा है आई फंडस का इससे एग्जामिनेशन किया जाता है, जांच की जाती है, ठीक है। प्रोक्टोस्कोपी जो आपके क्वेश्चन में था, एनस टू रेक्टम्स का क्या किया जाता है, जांच किया जाता है। नेक्स्ट लिखा है लेप्रोस्कोपी, ये लिखा है एब्डोमिनल ऑर्गन्स का जांच किया जाता है। नेक्स्ट क्या लिखा है, ये लिखा है कोलोनोस्कोपी, कोलन्स का जांच किया जाता है। जैसा कि ऊपर क्वेश्चन दिया गया था उसी हिसाब से इनका भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है या बनाए गए हैं, ठीक है। तो आप ये पॉइंट भी याद रखेंगे। फंडोस्कोपी किससे रिलेटेड है, आई फंडस से। प्रोक्टोस्कोपी आप ध्यान रखेंगे एनएस टू रेक्टम्स जांच से रिलेटेड है। ये लिखा है लेप्रोस्कोपी, ये एब्डोमिनल आर्गन से रिलेटेड है। ये लिखा है कोलोनोस्कोपी, ये कोलन से रिलेटेड है। मैं आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे सभी पॉइंट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर नाइन। क्वेश्चन नंबर आप नाइन पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। ऊतक में ऑक्सीजन की कमी को क्या कहते हैं? What is called as lack of oxygen in the tissue. क्या है राइट आंसर इसका? सिलेक्ट कीजिए आप सभी लोग राइट आंसर। ऊतक में ऑक्सीजन की कमी को क्या कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा, देखिए बहुत जितने भी ऑप्शन लिखे गए एक को छोड़कर सभी एक दूसरे के एकदम इतने करीब लिखे हैं, बहुत ही अप्रोप्रिएट आंसर है। इनमें से आपको बेस्ट आंसर सेलेक्ट करना है, ठीक है। कमीशन भी आपसे यही आशा करता है, जो अगर एक से दो आंसर कभी भी आपको मिले तो आप उनमें से दोनों में से सबसे बेस्ट सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। हो सकता है आपको यहाँ पर पता हो और कई बार मैंने पढ़ा है भी आपको। इसका जो राइट आंसर होगा ऊतक में ऑक्सीजन की कमी को option C is the right answer. क्या होगा? ऑप्शन सी। ये लिखा है हाइपोक्सिया। हाइपोक्सिया होगा जब भी टिश्यू में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है उसे हाइपोक्सिया कहा जाता है। बाकी वर्ड को हम लास्ट में डिफाइन करेंगे, उन्हें आप देख लीजिएगा। ऊतक में ऑक्सीजन की कमी को हाइपोक्सिया कहा जाता है। ये वर्ड कुछ डिफाइन किए गए हैं, इन्हें आप देख लीजिए। हाइपोक्सिया का मतलब है ओ टू मीन्स होता है oxygen deficiency in the tissue. कहाँ? टिश्यू मतलब होता है हिंदी में ऊतक कहा जाता है, ठीक है। हिंदी में क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। नेक्स्ट लिखा है हाइपोक्सीमिया। क्या लिखा है? हाइपोक्सीमिया। इसमें मतलब होता है lack of oxygen in the blood system, आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी, आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हाइपोक्सीमिया कहलाता है। और अगर आपके टिश्यू में कमी होगी उसे हाइपोक्सिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाइपोक्सिया कहा जाता है। तो समझ में आ गई ना बात। पहला जो प्रॉब्लम्स होगा वो होगा हाइपोक्सीमिया, फिर उसके बाद क्या होगा? हाइपोक्सिया होगा। पहले आपके ब्लड में कमी आएगी, जब आपके ब्लड में कमी आएगी तो जाहिर सी बात है आपके टिश्यू में कमी आ जाएगी। तो hypoxemia is related to lack of the oxygen in the blood stream या ब्लड, ठीक है, या ब्लड में ऑक्सीजन की कमी को हम क्या कहें, रक्त में ऑक्सीजन की कमी को हाइपोक्सीमिया कहा जाता है और आपके टिश्यू या ऊतक में कमी को हाइपोक्सिया कहा जाता है, ठीक है। अब ये लिखा है साइनोसिस का मतलब क्या होता है। इसका भी मतलब कभी-कभी जब ऑप्शन में ये दोनों नहीं मेंशन होते तो हम लोग साइनोसिस ऑप्शन सही करते हैं, लेकिन यहाँ पर दोनों तीनों ऑप्शन मेंशन किए गए थे जो एक दूसरे के सबसे ज़्यादा करीब थे। साइनोसिस का मतलब होता है bluish discolouration of the skin, मतलब जो आपकी स्किन है उसका जो कलर होता है हल्का सा नीला पड़ जाता है, डिस्कलरेशन ऑफ द स्किन या येलोविश ब्लूइश पड़ जाता है, ठीक है। इस तरह आप ध्यान रखेंगे। या खासकर जो साइनोसिस होता है उसमें क्या होता है, हल्का हल्का नीला पड़ कलर पड़ जाता है हाथों का, या हाथ की जो हथेली होती है, पाम होती है, होठों का कलर ज़्यादातर देखा जाता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ब्लूइश हो जाता है। ऐसी कंडीशन ज़्यादातर छोटे बच्चों में बहुत बार देखी गई है, ओके। और इसके कई कारण भी होते हैं। मेथोगोथो मेथोग्लोथमिया बताया था कई बार मैंने, एचबी की कमी हो जाती है और ये काफ़ी इंटरवेंट हो जाता है। नाइट्रेट के बारे में भी कई बार मैंने जिक्र किया है कि नाइट्रेट की वजह से बच्चों में किस तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती है, बॉडी पूरा क्या होता है, नीला पड़ जाता है। जब वो बॉडी नीला पड़ जाता है तो उसी कंडीशन को हम लोग साइनोसिस कहा जाता है, ठीक है। क्या कहते हैं, साइनोसिस। और भी कई कारण मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको अच्छे से और समझा दूंगा। क्वेश्चन नंबर आप टेन पढ़ें, ये लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। ये लिखा है जब कोई दवा सोते समय दी जानी होती है तो निम्न में से किस कूट निर्देशन का या कुछ किस कूट निर्देश का प्रयोग किया जाता है या उपयोग किया जाता है। लिखा when are drugs is to given at bed time which of the following coded instruction is used. कौन से कोडेड इंस्ट्रक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। या डॉक्टर्स कभी कभी क्या होते हैं, एच एस लिखते हैं, ठीक है, तो आपको बताना है इसका मतलब क्या होता है। वो अपनी मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन में एब्रीविएशन यूज करते हैं, उसका मतलब क्या होगा। जब कोई दवा सोते समय दी जाती है तो निम्नलिखित में से किस कूट निर्देश का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे। और कई बार मैंने बताया भी है, पेड क्लासेज में भी मैंने बहुत बार इसे अच्छे से पढ़ाया भी है और भी कई बार न जाने कितनी बार मैंने इसे लिया है। इसका राइट आंसर सभी का सही होना चाहिए। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। क्या होगा? Option D is the right answer, H S. ठीक है, कभी कभी क्या होता है डॉट के रूप में लिखा जाता है एच डॉट एस डॉट, इस तरह एच डॉट लिखा जाए या एस डॉट लिखा जाए, ठीक है, बात वही होती है। Option D is the right answer. ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। जब भी कोई दवा सोते समय दी जाती है उसके लिए H S abbreviation, medical abbreviation या प्रेस मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन का इस्तेमाल किया जाता है एच एस। बाकी जो ऑप्शन दिए गए हैं नीचे डिटेल्स है, इन्हें आप देख लीजिए जो आपके एग्जाम्स में इन फ्यूचर आ सकते हैं। ये लिखा है ओडी का मतलब होता है वंस इन अ डे, दिन में एक बार। अगर आप हिंदी में लिख रहे हैं, हिंदी मीडियम से हैं, तो आप लिखेंगे दिन में एक बार, दिन में एक बार आप लिख लेंगे इस तरह। ये लिखा है एसी का मतलब होता है एम्प्टी स्टमक, मतलब खाली पेट आपको दी जाएगी ये मेडिसिन, मेडिसिन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। एसी का मतलब होता है एम्प्टी स्टमक। एस ओ एस का मतलब क्या होता है, when required, इसका मतलब होगा हिंदी में जब आपको ज़रूरत हो, आवश्यकता अनुसार, ठीक है, जब आपको ज़रूरत हो। एच एस जो आपका आंसर था एट बेड टाइम, मतलब सोते समय। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे और वीडियो भी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। काफ़ी अच्छे डिटेल्स में आपको समझने का मौका मिला। यहाँ पर जितनी भी डिटेल्स बताई गई सभी एग्जाम्स के लिहाज से आपके इंपॉर्टेंट है, इसलिए ज़्यादा वीडियो को स्किप ना किया करें। जब भी आप पहली बार हमारा वीडियो देखें तो ज़रूर अच्छे से इसे देख लिया करें, कंप्लीट डिटेल्स का। दो चार पाँच मिनट स्किप करने से आप बहुत स्किप हो सकते हैं अपनी लाइफ से, ठीक है, इसलिए कंप्लीट वीडियो को देख लिया करें। आपको यहाँ पर फ्री क्लासेस दी जाती हैं, तो इसलिए आप ज़रूर इन सब चीज़ों का फ़ायदा उठाएं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। हमारे बहुत ज़्यादा वीडियो हमारे चैनल्स पे मौजूद हैं, आप किसी भी एग्जाम्स को ईजिली निकाल सकते हैं अगर आप हमारे सभी वीडियो देख लेते हैं, ठीक है। ये हमारा वादा है, आप हमारे वीडियो सभी देखिए, आपको ज़रूर बहुत कुछ नॉलेज मिलेगा और काफ़ी कुछ समझने को मिलेगा, ठीक है। और कोई भी एग्जाम्स, वो एम्स हो, पीजीआई हो, सीएचओ, स्टाफ नर्स हो, मेडिकल्स के या मेडिकल कॉलेज के कोई भी एग्जाम्स हो, स्टेट गवर्नमेंट के हो या सेंट्रल गवर्नमेंट के हो, कोई भी एग्जाम्स आप आसानी से निकाल सकते हैं, बशर्ते आपको पढ़ना होगा। जितना मैंने आपको पढ़ाया है, बहुत सारे वीडियो हमारे अवेलेबल हैं चैनल्स पर, ओके। और हाँ, जो लोग हमारी एएनएम की पेड क्लासेज लेना चाहते हैं, जो भी स्टूडेंट, वो हमारी एएनएम की पेड क्लासेज ले ले सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी जो हमारी एएनएम की क्लासेज हैं स्टार्ट है। और जो भी स्टूडेंट हमसे जुड़ना चाहते हैं वो अपनी फ़ीस सबमिट करें और वो हम लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है। और आपको वहाँ पर पहले थ्योरी पढ़ाई जाती है, फिर एमसीक्यू पढ़ाई जाते हैं, मतलब कंप्लीट तैयारी आपकी कराई जाती है जिम्मेदारी के साथ, ताकि आप लोगों का हंड्रेड परसेंट वहाँ से सिलेक्शन हो सके, ठीक है। तो जब भी जो लोग भी मैसेज करेंगे, नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया जाएगा और जो लोग पीडीएफ वगैरह भी परचेज करना चाहते हैं उसी नंबर पर संपर्क करेंगे। ये रहा हमारा व्हाट्सअप नंबर और नीचे भी मेंशन कर दिया जाता है, ठीक है। ये यहाँ पर मेंशन किया गया है six three zero six seven eight two nine one eight, ठीक है, तिरसठ जीरो सड़सठ बयासी नौ सौ अठारह, ये है हमारा व्हाट्सअप नंबर, ये चैनल्स का नंबर है। तो इसमें मोस्टली आप लोग क्या करेंगे, मैसेज से बात करेंगे, ठीक है, मैसेज से बात करेंगे। कॉल तभी करें जब आपको ज़्यादा रिक्वायर्ड हो, ज़्यादा ज़रूरत हो, ठीक है। जब आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाए तभी आप कॉल करें, बाकी आप मैसेज से बात करेंगे। जो लोग भी हमारी एएनएम की पेड क्लासेस लेना चाहते हैं, आपको पता ही है हम कैसा पढ़ाते हैं और विथ जिम्मेदारी के साथ आपको पढ़ाया जाता है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ पर क्लासेस थोड़ी छोटी हो जाती हैं, लेकिन वहाँ पर जो पेड क्लासेज होती हैं काफ़ी बड़ी होती हैं। ए टू जेड आपको सब कुछ पढ़ाया जाता है, प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन भी इंक्लूड किए जाते हैं, थ्योरी वगैरह भी इंक्लूड की जाती है, जो भी डिटेल्स होती है सब कुछ वहाँ पर विथ इमेज के साथ भी पढ़ाया जाता है, जहाँ पर जैसे रिक्वायर्ड होती है, ओके। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे सभी बातें। और जो लोग हमारे पीडीएफ नोट्स भी परचेज करना चाहते हैं, वो किसी भी स्टेट से हों, किसी भी एग्जाम्स के लिए वो पीडीएफ नोट्स परचेज कर सकते हैं नर्सिंग से रिलेटेड, ओके। चलते हैं, अच्छा जल्द ही आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care. और हाँ, वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank you and thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care.